देखिए, 280 करोड़ रुपए की लागत से बना हुआ ऑपरेशन कंट्रोल सेंटर है वेस्टर्न Dedicated Freight Corridor का, और ये Ahmedabad में बना है और आज प्रधानमंत्री ने उसकी मुलाकात ली। 1500 किलोमीटर से ज़्यादा लंबा ये वेस्टर्न Dedicated Freight Corridor है जो Dadri से शुरू होता है नॉर्थ इंडिया में और JNPT पोर्ट तक जाता है जो कि है महाराष्ट्र में। तो सड़कों पे से जो माल जा रहा है और उसकी वजह से फ्रेट का जो मूवमेंट काफ़ी स्लो है, इस फ्रेट कॉरिडोर में ये मूवमेंट काफ़ी जल्द हो जाएगा, काफ़ी स्पीडी हो जाएगा। और इसका पूरा ये जो फ्रेट कॉरिडोर का controlling, मॉनिटरिंग, उसका जो पूरा मैकेनिज्म है, इसके साथ साथ जो मूवमेंट है फ्रेट ट्रेन्स की ये पूरे रूट पे जो चलेगी, तो ये भी मॉनिटर रियल टाइम में यहाँ से होगी। ये ऑपरेशन कंट्रोल सेंटर जो बना है, आज प्रधानमंत्री ने जिसकी मुलाकात भी ली। तो अभी जो Dedicated Freight Corridor है, जो मूलतः ये ख्याल है कि जितनी भी गुड्स ट्रेन है, अभी पैसेंजर ट्रेन्स भी वही ट्रैक पे चल रही है, गुड्स ट्रेन भी वही ट्रैक पे चल रही है अभी, और पैसेंजर ट्रेन्स को प्रायोरिटी देनी पड़ती है उसके टाइमिंग्स वगैरह, उसके शेड्यूल, तो गुड्स ट्रेन की स्पीड कम हो जाती है, पैसेंजर ट्रेन को प्रायोरिटी मिल जाती है। फिर अगर आपको ज़्यादा पैसेंजर ट्रेन चलानी है तो अभी के एग्जिस्टिंग ट्रैक पे आप नहीं चला सकते, क्योंकि गुड्स ट्रेन भी संभालनी है उस ट्रैक पे। तो ये जो पूरा DFC है, Dedicated Freight Corridor, उसमें गुड्स ट्रेन के लिए, मालगाड़ियों के लिए पूरा ही एक डेडिकेटेड ट्रैक होगा, एक अलग ट्रैक होगा, तो जिससे जो एग्जिस्टिंग ट्रैक अभी है उस पर ज़्यादा पैसेंजर ट्रेन चलाई जा सकेगी और जो गुड्स ट्रेन है वो तेज़ी से अपने डेडिकेटेड ट्रैक पे आगे बढ़ पाएगी। तो इससे इंडस्ट्री को काफ़ी बूस्ट मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट को काफ़ी बूस्ट मिलेगा, एक्स, एक्सपोर्ट को काफ़ी बूस्ट मिलेगा। इसके साथ साथ इस पूरा जो DFC है उसके आसपास इंडस्ट्रियल टाउनशिप्स भी हो गए, जो एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री है उनको भी रोड के मार्ग से जो अपना गुड्स भेजते हैं उसकी जगह पे ऑल्टरनेट में वो ये रेल मार्ग से Dedicated Freight Corridor से भेज सकेंगे। तो रोड पे भी बर्डन कम होगा, पैसेंजर ट्रेन के ट्रैक पे भी बर्डन कम होगा और स्पीड भी बढ़ेगी, बड़े वैगन्स इस ट्रैक पे चल पाएंगे, तो एक साथ ज़्यादा गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन हो पाएगा तेज़ी से। तो अभी ये जो पूरा DFC है जो वो Dadri से नॉर्थ इंडिया से तब से Sanand, जो आप जानते ही टाटा नैनो की वजह से जो फेमस हो गया Sanand Ahmedabad के नज़दीकी है, तो ये अभी Dadri से Sanand तक DFC operational है और करीब करीब 200 फ्रेट ट्रेन्स रोजाना 60 किलोमीटर 60 किलोमीटर की स्पीड से यहाँ पे अभी ऑपरेशन ऑलरेडी चालू हो गया है। तो ये जो वेस्टर्न Dedicated Freight Corridor है वो Dadri से Sanand तक अभी चालू है। जो काम चल रहा है वो Sanand से New Makarpura के बीच में चल रहा है। New Makarpura यानी आप वडोदरा समझ लीजिए, तो Sanand से वडोदरा के बीच में काम चालू है। और जो लास्ट सेक्शन है New Gholvad से JNPT, उसका भी काम अभी चालू है। इसमें जो Sanand से Makarpura वाला जो काम है वो करीब करीब एक महीने में तैयार हो जाएगा, यानी वडोदरा आप समझ लीजिए। तो, तो फिर वडोदरा से Dadri तक पूरा ही फ्रेट कॉरिडोर तैयार होगा उसके बाद New Gholvad से JNPT का काम जारी है। आप देखिए कि यहाँ पे इस Control Centre में बैठे हुए सारी ही ट्रेन्स जो वेस्टर्न Dedicated Freight Corridor पे चलेगी उसका पोजीशन दिखाई देगा और इंस्ट्रक्शंस भी यहाँ से दिए जा सकेंगे अकॉर्डिंगली। इसके सिवा ट्रैक की कंडीशन, पटरी की क्या स्थिति है, सिग्नल फॉल्ट्स, अगर सिग्नल में कोई बाधाएं हैं या कुछ गलतियां, कुछ करेक्शन करने हैं, ओवरहेड वायर्स को लगते हुए इश्यू, क्योंकि ये पूरा इलेक्ट्रिफिकेशन वाला लाइन होगा तो ओवरहेड वायर्स का कोई इश्यू हो या फिर लोको पायलट की एफिशिएंसी का सवाल हो, ये सब यहाँ से रिव्यू हो सकेगा, मॉनिटर हो सकेगा और रियल टाइम में आप, आप करेक्टिव मेजर्स भी ले सकते हैं, उसमें सुधार भी कर सकते हैं। तो ऐसा ही एक OCC जो ईस्टर्न कॉरिडोर है जो 1300 किलोमीटर से ज़्यादा है, यह वेस्टर्न वाला 1500 किलोमीटर से ज़्यादा है, वो तेरह सौ सैंतीस किलोमीटर का ईस्टर्न Freight Corridor है। तो उसके लिए भी ऐसा ही एक ऑप कमांड सेंटर, वहाँ पे भी Control Centre बना हुआ है। तो अब देखिए ये अब जो फ्रेट ट्रेन है वो एवरेज स्पीड उनकी 22 किलोमीटर पर आवर होती थी और इसका कारण ये कि पैसेंजर ट्रेन को प्रायोरिटी देनी पड़ती थी, लेकिन अब freight train after this Dedicated Freight Corridor राजधानी और वंदे भारत की स्पीड से गुड्स की जो ट्रेन है वो भी चलाई जा सकती है। इसके साथ साथ ही आज प्रधानमंत्री ने 401 किलोमीटर के न्यू Khurja Junction से Sanehwal सेक्शन का भी जो ईस्टर्न Dedicated Freight Corridor है उसका भी आज उद्घाटन किया यहाँ से ही। और 224 किलोमीटर के न्यू Makarpura Junction से Gholvad सेक्शन, ये वेस्टर्न Dedicated Freight Corridor का, उसका भी आज उद्घाटन किया।